हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सभी बड़े अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत की मिट्टियों से लेकर कौन-कौन से महत्वपूर्ण सवाल आपसे पूछे गए हैं, उस विषय को यहाँ पे हम रखने वाले हैं। जो भी जरूरी सवाल आपसे पूछे गए हैं उनको यहाँ पे हम लोग करने वाले हैं, ठीक है। तो आप शुरू से लेकर आखिरी तक बने रहें और सारे सवालों के जवाब देने का प्रयास करें जो भी आपको कमेंट बॉक्स में आता हो, है ना भाई। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अनुसार भारत में कितने प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं? भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अनुसार भारत में आठ प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं। कितने प्रकार की? आठ प्रकार की मिट्टियां। अच्छा, अब ये आठ प्रकार हैं कौन-कौन से, ये भी आपको थोड़ा सा मालूम होना चाहिए। तो भारत में जलोढ़ मिट्टी, काली मिट्टी, लाल और पीली मिट्टी, लेटेराइट मिट्टी, शुष्क मृदा, लवण मृदा, पीटमय मृदा और वन मृदा, ये आठ प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं। किसके द्वारा? ये भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के द्वारा निर्णय लिया गया। ठीक है भाई। अगला सवाल रहेगा, ग्रेनाइट और नीस चट्टानों से किस प्रकार की मिट्टी का निर्माण होता है? तो ध्यान रखिएगा, ये आपका ग्रेनाइट और नीस चट्टानों के से जो मिट्टी बनती है उसे आप लाल मिट्टी कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? लाल मिट्टी का निर्माण होता है। इंपॉर्टेंट है, ये भी मिट्टी का एक प्रकार है। ठीक है। किस प्रकार की मिट्टी के लिए न्यूनतम उर्वरक की आवश्यकता होती है या न्यूनतम उर्वरक की आवश्यकता होती है? ठीक है भैया, तो उत्तर होगा जलोढ़ मिट्टी। क्या होगा जवाब भाई? जलोढ़ मिट्टी। अच्छा, जलोढ़ के विषय में अगर आप नहीं जानते हैं तो जान लीजिएगा, जलोढ़ मिट्टी का निर्माण नदियों के निक्षेपण से होता है। जलोढ़ मिट्टी में पोटास और चूने की पर्याप्त मात्रा होती है। इस प्रकार की मिट्टी के लिए न्यूनतम उर्वरक की आवश्यकता होती है। समझ गए भाई? जलोढ़ की मिट्टी में गेहूं के फसल के लिए बहुत सारी प्रतिकूल सुविधाएं मानी जाती हैं, मतलब गेहूं के लिए बेस्ट होती है। ठीक है, इसके अलावा इसमें धान, आलू और बहुत सारी फसलें आप उगा सकते हैं। लेटेराइट मिट्टी का प्राधान्य है, मतलब कहां पे ज्यादा होती है। तो लेटेराइट मिट्टी के बारे में अगर बात करेंगे तो ये मालाबार तटीय प्रदेश में आपको ज्यादा प्राप्त होती है। समझ गए भाई? तो ये भी आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा और आप इसे भी अच्छे से याद रखिए। ठीक है। अच्छा, इसके प्रमुख क्षेत्रों की अगर हम बात करें लेटेराइट के, तो मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, पूर्वी और पश्चिमी घाट के पहाड़, कर्नाटक, केरला, उड़ीसा, असम, यहां पर आपको ये दिखाई पड़ेगी। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट, गंगा के मैदान की पुरानी कछारी मिट्टी कहलाती है। गंगा के मैदानों की पुरानी कछारी मिट्टी को आप बांगर कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? आप क्या नाम देते हैं? बांगर कहते हैं। ठीक है भाई, इसके विषय में आपको स्पष्ट अगर हम बता दें तो गंगा के मैदान की पुरानी कछारी मिट्टी बांगर के नाम से जानी जाती है। बांगर वह ऊंचा भाग है जहां नदियों की बाढ़ का जल नहीं पहुंचता।
यह पुरानी जलोढ़ मिट्टी द्वारा बना हुआ होता है। इसमें कैल्शियम की प्रचुरता होती है। समझ गए? किस मिट्टी में लोहे और एल्यूमिनियम की ग्रंथियां पाई जाती हैं? तो ध्यान रखिएगा किसमें, बहुत इंपॉर्टेंट है, लैटेराइट मृदा में। इसको आप दिमाग में सेट रखिएगा। लेटेराइट मिट्टी में क्या होता है? लोहे और एल्यूमिनियम की ग्रंथियां पाई जाती हैं। ठीक है भाई, आइए आगे बढ़ते हैं अगले महत्वपूर्ण सवाल की तरफ। बहुत ज्यादा जरूरी है, आप इसे याद रखें। ग्रीन गोल्ड क्रांति किससे संबंधित है? ये आपका जो ग्रीन गोल्ड क्रांति है ये चाय के उत्पादन से संबंधित है। अब एक सवाल आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है कि भारत में चाय का सर्वाधिक उत्पादन कौन करता है और भारत में चाय का जो पहला जीआई टैग है वो किसे और कब मिला था। ये आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताने का प्रयास करना है। फिलहाल अगला सवाल है, भारत में पाई जाने वाली कौन सी मिट्टी क्रेस्टोसियस युग में दरारी उद्भेदन से निक्षेपित पदार्थों से बनी है? तो आप इसे याद रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपका काली मिट्टी होगा। ठीक है भाई। अच्छा, काली मिट्टी को अंतरराष्ट्रीय स्तर पर एक और नाम दिया जाता है जिसको आप चेरनोजम कहते हैं। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नीचे कमेंट बॉक्स में एक जवाब आप लोग दीजिएगा कि ये जो कपास की पैदावार है वो किस मिट्टी में अच्छी होती है। ये आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताने का प्रयास करना है। फिलहाल भारत में कौन सी रेशे की फसल सर्वाधिक क्षेत्र पर विस्तृत है? भारत में कौन से रेशे की फसल सर्वाधिक क्षेत्रफल या सर्वाधिक क्षेत्रफल पर विस्तृत है? तो जवाब होगा कपास। क्या होगा भाई? कपास होगा। अच्छा, आपने बताना है गुजरात के अतिरिक्त कहां पर कपास ज्यादा होती है, ये आपको नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। गंगा डेल्टा क्षेत्र समृद्ध, उपजाऊ और अनुकूल तापमान तथा वर्षा के कारण जूट की खेती के लिए उपयुक्त है। समझ गए भाई, कौन सी मिट्टी जूट की खेती के लिए उपयुक्त है? तो आप इसे जरूर याद रखें। उत्तर होगा जलोढ़ मिट्टी। क्या होगा भाई? जलोढ़ मिट्टी। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और आप इसे दिमाग में सेट रखें। अब इसकी वजह क्या है हम आपको बता दें, क्योंकि आप जानते हैं ये आपका जूट की खेती के लिए जो उपयुक्त तापमान होता है वो 25 से 35 सेंटीग्रेड अपेक्षित आर्द्रता वाला होता है। तो ये आपको ध्यान में रखना है और ये सारी प्रक्रियाएं इसी में हैं। तमिलनाडु के दो तिहाई क्षेत्र पर किस मिट्टी का विस्तार पाया जाता है? तमिलनाडु के दो तिहाई क्षेत्र पर आपको लाल मिट्टी दिखाई पड़ेगी। कहां पे? तमिलनाडु के दो तिहाई क्षेत्र पर आपको कौन सी मिट्टी का? तो लाल मिट्टी का विस्तार दिखाई पड़ेगा। ये आपको बढ़िया से दिमाग में रखना है। अगला सवाल है, कपास की खेती के लिए सर्वोत्तम कौन सी मिट्टी मानी जाती है? तो कपास की खेती के लिए सर्वोत्तम जो मिट्टी है उसे आप काली मिट्टी कहते हैं। ठीक है भाई। अच्छा, एक सवाल आपको कमेंट बॉक्स में नीचे और बता देना है कि सर्वाधिक भाग पर कौन सी मिट्टी पाई जाती है?
सर्वाधिक क्षेत्रफल पर कौन सी मिट्टी पाई जाती है और कितनी पाई जाती है, ये आपको नीचे बताने का प्रयास करना है। अगला सवाल है, लावा के प्रवाह से किस मिट्टी का निर्माण होता है? लावा के प्रवाह से किस मिट्टी का निर्माण होता है? तो ध्यान रखिएगा, काली मिट्टी का निर्माण होता है। ये जो आपकी मिट्टी है, काली मिट्टी का निर्माण होता है, भूलिएगा बिल्कुल नहीं। चलिए, किस भारतीय राज्य को मसालों का बाग कहा जाता है? किस भारतीय राज्य को मसालों का बाग कहा जाता है? तो याद रखिएगा, केरला को आप मसालों का बगीचा या बाग कहते हैं। बिल्कुल भूले नहीं, क्योंकि बहुत ज्यादा जरूरी रहेगा ये आपके लिए, है ना भाई। चलिए, एक सवाल आपको बताना है, केरला के वर्तमान सीएम कौन है और केरला के वर्तमान गवर्नर कौन है, ये आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताने का प्रयास करना है। फिलहाल अगला सवाल है, किस मिट्टी के बारे में यह कहा जाता है कि इसकी जुताई स्वतः हो जाती है, मतलब अपने आप हो जाती है? तो याद रखिएगा, काली मिट्टी। समझ गए भाई, काली मिट्टी के बारे में यह कथन कहा जाता है कि इसकी मिटाई, इसकी जो जुताई है वह अपने आप हो जाती है, खुद से हो जाती है। ठीक है भाई। अच्छा, इसकी वजह क्या है? तो हम आपको बता दें कि काली मिट्टी की मुख्य विशेषता यह है कि उसमें जल धारण करने की सर्वाधिक क्षमता होती है। काली मिट्टी बहुत जल्द चिपचिपी हो जाती है और सूखने पर इसमें दरारें पड़ जाती हैं। यही गुण है कि आप जब भी इसको देखेंगे तो हमेशा आपको जुता हुआ प्रतीत होगा। समझ गए, ये इसकी खास बात है। भारत की सर्वाधिक महत्वपूर्ण मिट्टी कौन सी है? तो भारत की सर्वाधिक महत्वपूर्ण मिट्टी के रूप में आप जलोढ़ का नाम लेते हैं। किसका नाम लेते हैं? जलोढ़ का। वैसे सभी मिट्टियां महत्वपूर्ण होती हैं, लेकिन फसल के उत्पादन की दृष्टि को अगर हम देखते हुए बात करेंगे तो ये आपका जलोढ़ मिट्टी होगा, जो भारत के सर्वाधिक भूभाग पे पाई जाती है, लगभग 43%। नेक्स्ट, रेगुड़ मृदा किसकी कृषि के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? रेगुड़ मृदा किसकी खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? तो ध्यान रखें, रेगुड़ मृदा जो होती है वो काली मिट्टी ही होती है। ये कपास के उत्पादन के लिए बहुत ज्यादा उत्तम मानी जाती है। इसके अलावा काली मिट्टी में चावल की खेती भी ठीक ठाक होती है। काली मिट्टी में मसूर, चना, गेहूं, बाजरा, ये सारी फसलें भी आप उगा सकते हैं। तो कुल मिला के काली मिट्टी महत्वपूर्ण है। अगला आइए, भारत में काली कपासी मिट्टी को किस स्थानीय नाम से जाना जाता है? तो वही सवाल है, इसे रेगुड़ कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इसे रेगुड़ कहा जाता है। और इसे आप दिमाग में सेट रखिएगा, भूलिएगा बिल्कुल नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, कौन सी मिट्टी जैव पदार्थों से भरपूर होती है? कौन सी मिट्टी है जो जैव पदार्थों से भरपूर होती है? तो याद रखिएगा, आपकी काली मिट्टी जैव पदार्थों से भरपूर होती है। ये बहुत ज्यादा जरूरी है आपके लिए, आपको मालूम होना चाहिए। ठीक है, क्योंकि काली मिट्टी में नाइट्रोजन और फास्फोरस की मात्रा कम होती है, इसमें लोहा, चूना, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम ये अच्छी मात्रा में होते हैं। काली मिट्टी में पोटास की मात्रा भी अच्छी होती है।
इसी वजह से ये आपकी जैव पदार्थों से भरपूर कही जाती है। भारत में कौन सी मृदा बेसाल्ट लावा के अपक्षय के कारण निर्मित हुई है? तो जवाब होगा रेगुड़ मृदा। क्या जवाब होगा? रेगुड़ मृदा। आप इसे बिल्कुल भूले ना, क्योंकि ये भी आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, भारत में कॉफी की खेती के लिए सबसे उपयुक्त क्षेत्र कौन सा है? भारत में कॉफी की खेती के लिए सबसे उपयुक्त क्षेत्र दक्षिणी पठार माना जाता है। किसे? दक्षिणी पठार को मानते हैं आप, समझ गए आप। चलिए नेक्स्ट, अगला सवाल है, किस मिट्टी में कृषि के लिए सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती? अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि आपकी जो काली मिट्टी है इसमें सूखने पर दरारें पड़ जाती हैं। काली मिट्टी कपास की वृद्धि के लिए आदर्श मानी जाती है। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है काली मिट्टी, इसको ध्यान रखिएगा। अगला सवाल है, महाराष्ट्र में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली मृदा कौन सी है या मिट्टी कौन सी है? यह आपका सवाल रहेगा। तो भाई आपको बता दें, काली मिट्टी क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से भारत में अपना अहम योगदान रखती है और यह सर्वाधिक महाराष्ट्र राज्य में ही पाई जाती है। समझ गए? तो महाराष्ट्र और गुजरात राज्य में इस मिट्टी का बोलबाला है। भारत का कौन सा राज्य रबर का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य माना जाता है? तो ध्यान रखिएगा, भारत दुनिया में रबर के सबसे बड़े उत्पादक देशों में से एक है। केरल भारत में सबसे अच्छा रबर उत्पादित करता है। तो यहाँ पे आपका केरला बिल्कुल सही उत्तर है। किस प्रकार की मिट्टी में कार्बनिक पदार्थों की अधिकता होती है? तो ध्यान रखेंगे, काली मिट्टी में कार्बनिक पदार्थों की अधिकता आप देखते हैं। तो ये भाग एक हमने आपके सामने रखा है जिसमें 25 सवाल हमने किए हैं। भाग दो भी आपको मिल जाएगा बहुत जल्द, जिसमें हम 25 और सवाल करेंगे। और इस तरीके से हम टोटल कितने सवाल करेंगे? 50 सवाल करेंगे। ठीक है, अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो आप सर्च कर सकते हैं भाग दो भी, जहां पर आपको इसके आगे के सवाल मिल जाएंगे। चलिए फिलहाल कुछ और बातें कर ली जाएं। अगर आपने अभी तक अनअकैडमी ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा जहां से आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और वहां पर आप मेरी पेड क्लास भी कर सकते हैं जिनमें आपको चीजें डिटेल में पढ़ने को मिलती हैं। अगर आप मेरा कोड यूज करते हैं दीपक सिंह वाई टी टेन और प्लस ज्वाइन करते हैं तो वहां पर हर एक विषय आपको डिटेल में पढ़ाए जाएंगे। आप मेरी फ्री क्लास भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसके लिए आपको अनलॉक कोड यूज करना है दीपक सिंह वाई टी टेन। ये फ्री है, इनके लिए कोई चार्ज आपको देना नहीं है। आने वाले और चल रहे बैच आप ज्वाइन कर सकते हैं या जो बैच खत्म हो चुके हैं उनकी रिकॉर्डिंग आप देख सकते हैं और सारे विषय कंप्लीट कर सकते हैं। आज का डाउट वाला फीचर आपका एसएससी में है जिसमें आप अपने डाउट का स्क्रीनशॉट लेकर उसके हल को जान सकते हैं। ये आपका रेलवे का प्लस सब्सक्रिप्शन चार्ज है। अगर आप 24 मंथ का प्लस एक साथ लेते हैं तो आपको 150 पर मंथ के हिसाब से पे करना पड़ता है। तो जित-, जितना लंबे समय के लेंगे उतना आपका फायदा है। फिलहाल हमारा भाग एक आपके समझ था, भाग दो लेकर जल्द आपसे मुलाकात होगी। आज के लिए फिलहाल इतना ही। धन्यवाद, नमस्कार, बाय बाय।